Yeah, I got the juice. Yeah, I got the juice. Whip game cool, make them look like cool. Always play cool.
नमस्कार मित्रों, मैं हूं आपका दोस्त आदित्यनाथ झा Inspire2Hindi से, और ये है इन्फिनिक्स का सबसे लेटेस्ट स्मार्टफोन Infinix Hot 9। तो अंत तक टिके रहिए, बहुत कुछ पता चलने वाला है। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं Infinix Hot 9 के Unboxing के साथ। बॉक्स के अंदर आपको मिलता है स्मार्टफोन, आपको मिलता है इसके लिए SIM tray slot removal pin, TPU cover भी बॉक्स के अंदर ही मिलता है। इसके लिए एक स्क्रीन प्रोटेक्टर भी मिलता है जिसको मैंने खुद से लगाया और बबल्स वबल्स आ गए, तो अगर आप लगा रहे हैं तो थोड़ा ध्यान से लगाना भाई, मेरी तरह बेकार तरीके से मत लगाना। <laughs> और उसके अलावा आपको बॉक्स के अंदर ही मिलता है इसके लिए चार्जिंग मॉड्यूल जो है वो, और आपको इसके साथ मिलता है एक माइक्रो यूएसबी केबल, और अंदर आपको मिलता है डॉक्यूमेंटेशन, वारंटी कार्ड और भी बहुत कुछ फलाना ढिमकाना, छोटी मोटी चीज़ें जो सब लोग डालते रहते हैं। और दोस्तों इससे पहले कि आप मुझे पीटने आ जाए, मैंने इन लोगों से पूछा मेल करके, इन्होंने बताया कि इनकी फैक्ट्री है नोएडा में और ये मेक इन इंडिया को फॉलो करते हैं, तो कम से कम असेंबली तो इंडिया में हो रही है। अगर इस डिवाइस के build और design के बारे में बात करें तो ये काफ़ी हद तक सही फ़ोन है और एक बड़ा फ़ोन है, मतलब बजट सेगमेंट में आपको इतनी बड़ी डिस्प्ले नॉर्मली नहीं मिलती, बट इसकी जो डिस्प्ले है यह 6.6 इंच की H D plus display, pin hole style notch है, इसमें एनईजी ग्लास प्रोटेक्शन है, इसमें 480 निट्स की मैक्स ब्राइटनेस है, 2.5D curved glass, 90.5% screen to body ratio आपको मिलता है। मतलब कुछ ऐसा दिमाग लगा रखा है कि वॉलपेपर कुछ ऐसा सा आए कि वो पिन होल नॉच को बड़ा ही अलग तरीके से इस्तेमाल करे, प्लैनेट्स बने आ जाएंगे, मतलब पता ही नहीं चलता बंदे को कि यहाँ पे पिन होल नॉच भी है, कुछ अलग ही दिमाग लगा के उन्होंने फिक्स कर दिया उसको बीच में। इसके अलावा डिस्प्ले की क्वालिटी मुझे काफ़ी हद तक सही लगी। चिन जो है नीचे वो थोड़ी सी बड़ी है, बट बजट स्मार्टफोन है, थोड़ी बहुत ऐसी चीज़ों को माफ़ कर देना चाहिए यार। राइट हैंड साइड पर आपको पावर बटन और वॉल्यूम रॉकर मिलता है, बॉटम पे three point five M M jack मिलता है, माइक्रो यूएसबी पोर्ट मिलता है, इसके लिए स्पीकर ग्रिल मिलता है। लेफ्ट साइड पे आपको इसके लिए सिम ट्रे स्लॉट मिलता है, dedicated micro SD card slot है, इसके अंदर दो सौ छप्पन जीबी तक का आप इसमें माइक्रो एसडी कार्ड डाल सकते हैं। और बैक पे एक और चीज़ मस्त देखेंगे कि इस पे जो क्वाड कैमरा मॉड्यूल है ये ज़्यादा उठा हुआ नहीं है, तो ये मुझे बहुत बढ़िया लगा। तो अगर आप इसको बिना केस के भी इस्तेमाल करेंगे, जो कि मैं रिकमेंड नहीं करता, तो भी इस केस पे स्क्रैच ज़्यादा नहीं आएंगे कैमरा मॉड्यूल पे, तो वो एक बढ़िया चीज़ है। बैक पे उन्होंने फिंगरप्रिंट सेंसर दे रखा है जो कि काफ़ी हद तक सही फास्ट चल रहा था, फेस अनलॉक भी काफ़ी हद तक फास्ट है, और डीटीएस का लोगो बना हुआ है। अब डीटीएस का लोगो यानी कि इस पर डीटीएस साउंड है और वो ऑटोमेटिकली एक्टिवेट हो जाता है जैसे ही आप हेडफोन्स लगाएंगे। गेम खेलेंगे तो गेम के हिसाब से एक्टिवेट हो जाता है, मूवीज़ में मूवीज़ के हिसाब से एक्टिवेट हो जाता है, काफ़ी हद तक ऊपर नीचे होता रहता है। वो मुझे बहुत सही लगा कि मतलब इन्होंने ऑडियो पे काफ़ी हद तक ध्यान दिया है। सस्ते फ़ोन्स में कोई उतना ज़्यादा ध्यान नहीं देता, बट इन्होंने दिया है। जिसका design है वो जेम का टेक्सचर design है। और इसके अलावा मुझे बस एक चीज़ थोड़ी वो लगी कि इन्होंने अभी तक माइक्रो यूएसबी पोर्ट यूज़ करा है, अगर यूएसबी सी होता तो थोड़ा और मज़ा आ जाता ज़िंदगी में। इसके अलावा अगर camera quality की बात करें तो बैक पे आपको 13 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप मिलता है, और जो Hot 9 Pro है उसमें इसके मुकाबले सिर्फ एक चेंज है कि उसमें बैक पे 13 मेगापिक्सल की जगह 48 मेगापिक्सल का कैमरा सेंसर है, बाकी सब ऑलमोस्ट सेम है। एक इसमें मैक्रो लेंस है और इसमें अलग से एक डेप्थ सेंसर दे रखा है और एक और लेंस है। तो मतलब बाकी सब सही है। और सामने जो फ्रंट कैमरा है वो भी आठ मेगापिक्सल कैमरा है, वो भी काफ़ी हद तक सही है। क्वालिटी इन सब की ठीक ठाक थी और आप ये सारी इमेजेस देख सकते हैं जो कि मैंने इससे खींची। मतलब उतनी कोई चमत्कारी क्वालिटी की उम्मीद नहीं करनी चाहिए बिकॉज ये एक बजट फ़ोन है, बट स्टिल जिस प्राइस रेंज पे आता है उस प्राइस रेंज के हिसाब से camera quality काफ़ी हद तक सही थी और वीडियोज़ क्वालिटी जो है वो और इम्प्रूव हो सकती थी, बट ठीक है for the price range I would say कि इसको उतना ज़्यादा पीटना अच्छी बात नहीं होगी। आप कोई फ्लैगशिप फ़ोन नहीं ले रहे हैं। एक इन्होंने गजब दिमाग लगाया वो ये कि फ्रंट में ही यहाँ पे नोटिफिकेशन एलईडी भी दे रखी है और उस नोटिफिकेशन एलईडी के अंदर ही एक और ख़तरनाक बात है कि उस नोटिफिकेशन एलईडी को ही आप फ्रंट फ्लैश के तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे कि आप ये देखेंगे कि ये रहा, और जैसे ही मैं फ्रंट फ्लैश को एक्टिवेट करता हूँ यहाँ से आप नोटिफिकेशन एलईडी इतनी ब्राइट हो जाती है कि वो फ्रंट फ्लैश के तौर पे काम करती है। तो वो कुछ मतलब थोड़ा दिमाग लगा दिया उन्होंने। और एक और गजब चीज़, आप फ्लैश लाइट वाले आइकन को लॉन्ग प्रेस करेंगे तो 360 डिग्री फ्लैश लाइट का इसमें ऑप्शन है, जिसमें कि आगे पीछे दोनों तरफ फ्लैश लाइट जग जाती है और मतलब रोशनी हो जाती है ज़िंदगी में। मस्त है, पीछे की तरफ भी लाइट मार रहा है, आगे भी लाइट मार रहा है। तो ये मैंने कुछ ऐसा, मेरे को ऐसा लगा कि ये पहली बार सॉफ्टवेयर का कुछ अलग ही इस्तेमाल इन्होंने किया है, वो मुझे देखने में बहुत अच्छा लगा। अब इस फ़ोन के अंदर आपको क्या मिलता है, आपको चार चौंसठ रैम और स्टोरेज की कॉम्बिनेशन मिलती है और हीलियो पी ट्वेंटी टू चिपसेट के साथ आता है। वही चिपसेट हमने हॉट एट में भी देखा था। मुझे ऐसा लगता है कि इस फ़ोन का एक सबसे वीक पॉइंट सिर्फ यही है कि इन्होंने चिपसेट को अपग्रेड नहीं करा, बाकी सब कुछ ऑलमोस्ट अपग्रेडेड है इस फोन में। तो हीलियो पी ट्वेंटी टू चिपसेट जो है वो ठीक ठाक है, उस पर आप मोस्टली जितनी भी गेम्स है उसको स्मूथ या लो सेटिंग्स पे खेल सकते हैं। इस पर आप जी एफ एक्स टूल डाल के पबजी में कम से कम सिक्सटी एफ पी एस तक जा सकते हैं, थोड़ा बहुत रेजोल्यूशन लो करके, और खेल सकते हैं आराम से। बट यार मतलब हैवी गेमर्स को मैं फ़ोन नहीं रिकमेंड करूंगा। अगर आप एक हैवी गेमर हैं तो आपको थोड़ा और कोई और फ़ोन देखना चाहिए जिसमें हीलियो जी सेवेंटी चिपसेट हो या कोई और चिपसेट हो जो इससे ज़्यादा फास्ट हो। इसमें इन्होंने पाँच हज़ार एम एच बैटरी दी है और हीलियो पी ट्वेंटी टू चिपसेट और एच डी प्लस डिस्प्ले की वजह से इतना ज़्यादा ऑप्टिमाइज्ड है इसका पावर कंजम्पशन कि आराम से भाई पूरा एक दिन तो चलता ही चलता है, डेढ़ दिन तक आपको आराम से बैटरी लाइफ मिलेगी इसमें, कोई इशू नहीं है। मतलब यूसेज करने वाले, वीडियोस देखने वाले, यूट्यूब वगैरह चलाने वाले बंदों को ये फ़ोन काफ़ी हद तक पसंद आएगा। और इसके अलावा इसके अंदर डुअल सिम वोल्टी है, वीओ वाईफाई, वॉइस ओवर वाईफाई का भी सपोर्ट है बजट फ़ोन होने के बावजूद। मेरे को बहुत सही लगा, बहुत कम ऐसे फ़ोन्स होते हैं बजट फ़ोन जिनमें वीओ वाईफाई का सपोर्ट हो, और इसके अंदर ओटीजी का भी सपोर्ट है। सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस की बात करूँ तो आता है एक्स ओ एस सिक्स पॉइंट जीरो के साथ, जो कि इन्फिनिक्स का अपना कस्टम लॉन्चर है, और उसमें कई सारी ऐसी चीज़ें इन्होंने दे रखी है जो शायद कई लोगों को उतना पसंद ना आए, जैसे एक अलग से उसमें शॉर्टकट के लिए भी टूल दे रखा होता है। पर मैं क्या करता हूँ पर्सनली, मैं उन सबको डिसेबल कर देता हूँ, जो भी पहले से ब्लोटवेयर होता है उसको हटा देता हूँ, और इसमें अलग से आप अपनी मर्जी का कोई भी थर्ड पार्टी लॉन्चर डाल लो और ज़िंदगी का मजा लो। और यही तो खूबसूरती है एंड्रॉयड की कि सब कुछ बदला जा सकता है। अगर मैं बात करूं कि इसमें अलग अलग क्या है, तो इसमें एक सोशल टर्बो मोड है और एक गेम टर्बो मोड है। सोशल टर्बो मोड की मदद से आप व्हाट्सएप के अंदर भी कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, यानी अगर आपने किसी को व्हाट्सएप वॉइस कॉल किया है आप उसको भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। और इसके अलावा इसके अंदर एक वीडियो ब्यूटी मोड भी दे रखा है, तो आप अगर आप वीडियोज़ के अंदर अपने आप को ज़बरदस्ती पतला दिखाना चाहते हैं, बाइसेप और फुली भी दिखाना चाहते हैं, मे बी वो सब संभव है। पर मैं इसको रिकमेंड नहीं करूँगा क्योंकि आप जैसे हैं वैसे ही सुंदर हैं। You are beautiful.
सात से नौ हज़ार के बीच में इनकी प्राइसिंग होगी। और इस प्राइसिंग पे अगर आपको ऐसा फ़ोन चाहिए जिसकी बैटरी लाइफ गजब है, जिसका camera quality काफ़ी हद तक सही है और जिसमें आपको एक सही बड़ी डिस्प्ले मिल रही है और फ्रंट पे भी एलईडी लाइट मिल रही है, बहुत सारी ऐसी छोटी छोटी चीज़ें इसके अंदर जो कि इसको एक काफ़ी वेल राउंडेड प्रोडक्ट बनाती है। अगर आपको ऐसा फ़ोन चाहिए तो आप आराम से जाके Infinix Hot 9 ले सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए इसको लाइक करें, share karein, Inspire2Hindi को subscribe करें। नीचे वो एक कोने में छोटी सी प्यारी सी घंटी दे रखी है, उसको दिल में श्रद्धा भर के एकदम बजा दीजिए। आशा करता हूँ आप लोग सारे सही हैं, सुरक्षित हैं और हमेशा की तरह सतत निरंतर आगे बढ़ने के लिए प्रेरित रहिए।